Welcome to next exam. आज है 18 मार्च 2023 और 18 मार्च 2023 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारे पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगी और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में वर्ल्ड स्लीप डे कब मनाया गया है? तो अभी 17 मार्च को वर्ल्ड स्लीप डे मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये हर साल मार्च के तीसरे शुक्रवार को मनाया जाता है और इस बार मार्च का तीसरा शुक्रवार 17 मार्च को था, इसीलिए 17 मार्च को वर्ल्ड स्लीप डे मनाया गया। अच्छा, वर्ल्ड स्लीप डे मनाया क्यों जाता है? तो गुणवत्तापूर्ण नींद के महत्व को उजागर करने के लिए हर साल ये मार्च के तीसरे शुक्रवार को वर्ल्ड स्लीप डे मनाया जाता है। अच्छा, 1 मार्च को शून्य भेदभाव दिवस मनाया गया। 3 मार्च को विश्व वन्यजीव दिवस मनाया गया। 4 मार्च को राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस और विश्व मोटापा दिवस मनाया गया। 6 मार्च को विश्व टेनिस दिवस मनाया गया। 8 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस और नो स्मोकिंग डे मनाया गया। 9 मार्च को विश्व किडनी दिवस मनाया गया। 10 मार्च को सीआईएसएफ का चौवनवां स्थापना दिवस मनाया गया। 14 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय गणित दिवस और अंतर्राष्ट्रीय पाई दिवस मनाया गया। 15 मार्च को विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस मनाया गया। 16 मार्च को राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस मनाया गया। तो मार्च में अब तक इतने इंपॉर्टेंट डे मनाए गए हैं, ये आपको याद रखने हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में स्काई ट्रैक्स द्वारा जारी दुनिया के टॉप एयरपोर्ट्स की लिस्ट में कौन सा एयरपोर्ट टॉप पर रहा है? तो अभी स्काई ट्रैक्स ने दुनिया के टॉप एयरपोर्ट्स की लिस्ट जारी की है। इसमें सिंगापुर का सिंगापुर चांगी एयरपोर्ट टॉप पर रहा है। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है। ये है सिंगापुर चांगी एयरपोर्ट और ये स्काई ट्रैक्स द्वारा जारी दुनिया के टॉप एयरपोर्ट्स की लिस्ट में टॉप पर रहा है। अच्छा, साउथ एशिया में सबसे अच्छा एयरपोर्ट दिल्ली एयरपोर्ट डिक्लेयर किया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने भारत के सबसे वरिष्ठ सैन्य चिकित्सक सशस्त्र बल चिकित्सा सेवा के महानिदेशक के रूप में पदभार संभाला है? तो लेफ्टिनेंट जनरल दलजीत सिंह ने भारत के सबसे वरिष्ठ सैन्य चिकित्सक सशस्त्र बल चिकित्सा सेवा के महानिदेशक के रूप में पदभार संभाला। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये हैं लेफ्टिनेंट जनरल दलजीत सिंह। अच्छा, अभी एलआईसी के प्रबंध निदेशक के रूप में तबलेश पांडे को प्रमोट किया गया। टेक महिंद्रा ने मोहित जोशी को एमडी एंड सीईओ के रूप में अपॉइंट किया। से चेंजेस क्लाइमेट के भारत के राजदूत के रूप में श्रेया घोड़ावत को नियुक्त किया गया और एलआईसी का अंतरिम चेयरमैन सिद्धार्थ मोहंती को नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य में पहली बार इलेक्ट्रिक इंजन से चलने वाली रेलगाड़ियां चलेंगी? तो अभी मेघालय में पहली बार इलेक्ट्रिक इंजन से चलने वाली रेलगाड़ियां चलेंगी। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब मेघालय में चलेंगी तो ये है मैप में मेघालय। मेघालय की कैपिटल क्या है? शिलोंग। मेघालय के चीफ मिनिस्टर कौन है? कॉनराड संगमा। और मेघालय के गवर्नर कौन है? फागू चौहान। अच्छा, अभी प्रति कृषि परिवार औसत मासिक आय में मेघालय टॉप पर रहा। मेघालय सरकार ने एशिया के पहले ड्रोन डिलीवरी हब का अनावरण किया। बांग्ला महोत्सव मेघालय में मनाया गया। मेघालय के मुख्यमंत्री ने नागरिक जुड़ाव और संचार कार्यक्रम शुरू किया। मेघालय में स्थित मोमलू गुफा को पहली भारतीय भू विरासत साइट के रूप में मान्यता मिली और मेघा कयाक महोत्सव 2022 ये मेघालय में शुरू हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में रवि चौधरी किस देश की वायुसेना के सहायक सचिव बने हैं? तो रवि चौधरी ये अभी अमेरिका की वायुसेना के सहायक सचिव बने। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये हैं रवि चौधरी, ये अभी यूएस एयरफोर्स के सहायक सचिव बने हैं। अच्छा, अमेरिका की बात है तो इंडिया और अमेरिका के बीच में कौन-कौन सी डिफेंस एक्सरसाइज होती है? कोप इंडिया, टाइगर ट्रम्प, वज्र प्रहार और युद्ध अभ्यास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में दो दिवसीय एससीओ पर्यटन मंत्रियों की बैठक कहाँ होगी? तो अभी दो दिवसीय एससीओ पर्यटन मंत्रियों की बैठक लखनऊ में होगी। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। अब एससीओ यानी कि शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन, इसकी स्थापना कब हुई? 2001 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? बीजिंग में। और एससीओ के प्रेजेंट टाइम पे सेक्रेटरी जनरल कौन है? जांग मिंग। कौन है? जांग मिंग। अच्छा, लखनऊ, लखनऊ किस नदी के किनारे स्थित है? तो लखनऊ है गोमती नदी के किनारे स्थित।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे वायकॉम 18 के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया गया? तो महेंद्र सिंह धोनी को अभी वायकॉम 18 के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में अपॉइंट किया गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अच्छा, अभी जियो सिनेमा के ब्रांड एम्बेसडर बने हैं सूर्य कुमार यादव। पेप्सी ने रणवीर सिंह को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया। यूनिसेफ इंडिया के बाल अधिकारों के एम्बेसडर आयुष्मान खुराना बने हैं। मिंट्रा ने रणबीर कपूर को अपना ब्रांड एम्बेसडर अपॉइंट किया और प्यूमा इंडिया ने हरमनप्रीत कौर को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे P F R D A का अध्यक्ष नियुक्त किया गया? तो P F R D A इसका अध्यक्ष अभी दीपक मोहंती को अपॉइंट किया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये हैं दीपक मोहंती और इन्हीं को P F R D A का अध्यक्ष नियुक्त किया गया। अब P F R D A इसकी फुल फॉर्म क्या है? Pension fund regulatory and development authority. इसकी स्थापना कब हुई? 2003 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? न्यू दिल्ली में। और अब इसके अध्यक्ष नियुक्त हो गए हैं दीपक मोहंती। अच्छा, हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड के नए MD and CEO Rohit Jawa appoint हुए। ईएमई इकाई की कमान संभालने वाली पहली महिला अधिकारी गीता राणा बनी है। एक्सिस म्यूचुअल फंड का नया MD and CEO B Gopkar को नियुक्त किया गया और प्रामेरिका लाइफ इंश्योरेंस ने पंकज गुप्ता को एमडी एंड सीईओ अपॉइंट किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में हनीवेल ने किसे सीईओ के रूप में नियुक्त किया? तो अभी हनीवेल ने बिमल कपूर को सीईओ के रूप में अपॉइंट किया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये हैं बिमल कपूर और इन्हीं को हनीवेल ने सीईओ के रूप में अपॉइंट किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत और किस देश ने नई दिल्ली में जेफरी बाबा प्रदर्शनी का उद्घाटन किया? तो अभी अपने देश भारत और श्रीलंका ने नई दिल्ली में जेफरी बाबा प्रदर्शनी का उद्घाटन किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब श्रीलंका, तो ये है मैप में श्रीलंका। श्रीलंका की कैपिटल क्या है? कोलंबो। कोलंबो कॉमर्शियल कैपिटल है और श्री जयवर्धनेपुरम कोट्टे एडमिनिस्ट्रेटिव कैपिटल है। श्रीलंका की करेंसी क्या है? श्रीलंकन रुपी। श्रीलंका के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? दिनेश गुणवर्धन। और श्रीलंका के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? रनिल विक्रमसिंघे। अच्छा, अभी दिवंगत सीडीएस बिपिन रावत के सम्मान में श्रीलंका के श्री मुक्तिनाथ मंदिर में घंटी लगाई गई। भारत ने आर्थिक सहायता योजना के अंतर्गत श्रीलंका को 50 बसें प्रदान की हैं। 2024 में अंडर 19 वर्ल्ड कप की मेजबानी श्रीलंका करेगा और श्रीलंका के उपन्यासकार सेहान करुणातिलका के उपन्यास को 2022 का बुकर पुरस्कार मिला है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में टीसीएस का सीईओ किसे नियुक्त किया गया? तो अभी के कृतिवासन को टीसीएस का सीईओ अपॉइंट किया गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये हैं के कृतिवासन और इन्हीं को अब टीसीएस का नया सीईओ अपॉइंट किया गया है। टीसीएस यानी कि टाटा कंसल्टेंसी सर्विस, इसकी स्थापना कब हुई? 1968 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मुंबई में। और अब इसके नए सीईओ तो यही बन गए हैं, के कृतिवासन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में यूक्रेन को मिग 29 विमान देने वाला पहला नाटो सदस्य देश कौन सा बना है? तो यूक्रेन को मिग 29 विमान देने वाला पहला नाटो सदस्य देश बना है पोलैंड। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब पोलैंड बना तो ये है मैप में पोलैंड। पोलैंड की कैपिटल क्या है? वर्साव। पोलैंड की करेंसी क्या है? पोलिश जलोटी। और पोलैंड के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? मैथ्यूज मोराविकी। अच्छा, नाटो यानी कि नॉर्थ अटलांटिक ट्रिटी ऑर्गेनाइजेशन, इसकी स्थापना कब हुई? 1949 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? ब्रुसेल्स में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे सेक्रेटरी जनरल कौन है? जेंस स्टोल्टेनबर्ग। कौन है? Jens Stoltenberg. नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में स्टार्टअप 20 एंगेजमेंट ग्रुप की बैठक किस राज्य में आयोजित की जाएगी? तो स्टार्टअप 20 एंगेजमेंट ग्रुप की बैठक सिक्किम में आयोजित की जाएगी। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब सिक्किम, तो ये है मैप में सिक्किम। सिक्किम की कैपिटल क्या है? गंगटोक। सिक्किम के चीफ मिनिस्टर कौन है? प्रेम सिंह तमांग। और सिक्किम के प्रेजेंट टाइम पे गवर्नर कौन है? लक्ष्मण आचार्य। कौन है? लक्ष्मण आचार्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा देश सबसे कम विकसित देशों की सूची से बाहर हुआ है? तो अभी भूटान सबसे कम विकसित देशों की सूची से बाहर हो गया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। अब भूटान बाहर हुआ है तो ये है मैप में भूटान। भूटान की कैपिटल क्या है? थिम्पू। भूटान की करेंसी क्या है? नगलरतुम। और भूटान के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? लोटे तसेरिंग। कौन है? लोटे तसेरिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने स्पेस सूट की नई पीढ़ी का अनावरण किया? तो अभी नासा ने स्पेस सूट की नई पीढ़ी का अनावरण किया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब नासा यानी कि National Aeronautics and Space Administration, इसकी स्थापना कब हुई? 1958 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? वॉशिंगटन डीसी में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे एडमिनिस्ट्रेटर कौन है? बिल नेल्सन। कौन है? Bill Nelson. अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में स्विस फर्म आईक्यू एयर की रिपोर्ट के अनुसार दुनिया का सबसे प्रदूषित देश कौन सा बना है? तो अभी स्विस फर्म आईक्यू एयर की रिपोर्ट आई है और इसके अकॉर्डिंग दुनिया का सबसे प्रदूषित देश चाड बना है। यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा, मैं आपको एक बार फिर बोलूँगा। क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज़्यादा से ज़्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीज़ें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में जियो सिनेमा के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh R C, I N D R E S H R C, Instagram पर इंद्रेश आर सी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज की इस वीडियो का टारगेट है चालीस या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप है उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आपसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। Next exam always with you. Thanks for watching.